तो किस प्लेट किसके है कौना है सर जन्हें आप ने बेजा था वो वकील साहब मैंने हां मैंने किसी वकील को नहीं बेजा लेकिन सर वह तो कल से आए हुए हैं और बड़े मज़े से रह रहे हैं कमाल है पहले लोग फुटपाथ पे कबजा किया करते थे अब बंगले पे कबजा करने लगें देखें तो रही कॉन है खुराडा साब तो इतना मानते हैं मुझे मुझे से पुछा पगार एक लास पानी नहीं पीते हैं अब अगर तुमें वो दो दिन न मिले तो बिजारे प्यासी ही मर जाएं कंदे पर से हाथ अटालो ये कंदा आमने खुराडा साब के लिए रिजर्व रखा हुआ है कौने यस खुराडा साब आप वड़ा प्लेजन सर्प्राइज प्लेजर जानता हूं तुम कॉनोर मेरे घर को अपना गर बना कि क्या कर रहे हो सर मेरे नहीं राजमलो तरह पेशे से वकील हूं तेजपाल जी की बीटी से मुझे प्यार हो गया उन पर इंप्रेशन जाड़ने के लिए मेरी मत मारीगे मैं आपके फार्माउस प्यार के नईया पार होने वाली थी कि उसमें छेट करने के लिए आप आप आगए सार और अ अच्छा डैडी अब चले अब तो इनके क्लाइंट आ गए हैं ये बहुत बिजी हो जाएंगे पता नहीं फिर कभ हमारे लिए वक्त निकाल पाएं अरे ऐसा मत करिये प्लीज अगर वक्त ने साथ दिया तो बचा वक्त आपी की सेवा में कटेगा अच्छा साम की चाह आप हमने भी जवानी मैंसे बहुत से खेल के ले हैं हां बस उन दिनों की याद में तुम्हारी मदद की है जाओ यार खुश रहो अरे खुरारा साब थैंक यू यार थैंक यू बहुत तेज़ भाई थोड़ी से जेर में पैट सेले के गले तक पांच गए एक दिन बहुत आगे जाओ के तौस्त सार और रियली वांट तो बिया वेरी बिग नॉट अस बीग अस यू बड़ी वांट टेक्सी निया तू इसमें क्या कर रहा है राज ये तेज़ बात सामने तेरी गारी बेजी है सोनम की शादी के बारे में डिसकॉशन करनी के लिए बुलाया है क्या बात कोई सूट उटे ना अब इस सूट के साथ तु मेरी शादी में सूट नहीं करेगा को रंगीन सूट पेनके आना राज राज अबे मैं राज चलते लोगों के मूह नहीं लगता मैं बड़ा आदमी हों मेरा जिमाग खराब हो गया ही राज तु एना एकदम यार मास्टर इसलिए लोग चले आए उन दिन तुमने सोनम के लिए भगवान से दूला मांगा था बगवान ने तुमारी सुन ली इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम लड़के से मिलो लो यह सब तुमारी दूआओं की वज़े से हुआ है आथर पेटा पीटा पेटा इसक्रा चराज को मै वक्त पर आयो तुम्हारी इस सिटुएशन पर राज कपूर साथ में गाना लिखा भवरे ने खिला फूल और फूल को ले गया राज को और यह रहा राज को और आए नरेन यह राज छोटे मड़े वकील है एफिटेबिट बनाते हैं अगर तुम्हें कोई काम देश से करवा ले ना मैं चाहता हूँ कि हमारे लोग भी बीस-पचास कम है क्यों राज साब मैंने ठीक करा ना हाँ हाई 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 तो कैसा लगा मेरा सोनू सुन्दर या अथी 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 सुन्दर जरा लेवल पर आजाएंगे अप जी जरूर जी अच्छा नटका बड़िया है नाख जरा सीधी नहीं है उसकी मिरी तरह बड़िया आज़ी नहीं लगे ना इच्छी है अच्छे ना बाल भी सही होते हैं तो आदमी लगता भूगता विज़ा अ हॉशे थोड़े कम है बाल हॉशे थोड़े से बहुता कद ज्यादा कमनी खम से कम मेरे जितना तो पाथ ना आचीत हैं थोव तूम्हें तो आच्छा नहीं लगेगा नी बता न legal एक दरजन नुक्स निकाल कर कहते हो कि मुझे सोनू अच्छा लगा? ये क्यों नहीं कहते कि तुम्हें वो बिल्कुल अच्हा नहीं लगा? तुम चाहते हो कि मेरी शादी उसके साथ ना हो तुम चाहते हो कि मैं उसे reject करके तुम से शादी करूँ तूटते हुए तारे को देकर मन्नत मांग सकते हो, कलपनाय कर सकते हो, आईने भेज सकते हो, दुनिया भर की बखवास कर सकते हो, लेकिन मुझ से दो सेंटेंस नहीं बोल सकते हैं. I love you, Sona. I want to marry you. नहीं, उन सब के सामने तुम जाकर नमस्ते, नमस्ते जी, कैसे हैं आप, करते रह गए, ये भी नहीं सोचा, कि तुम्हारे ऐसा करने से मेरी शादी कहीं और हो जाएगी. नहीं, जानू, नहीं न सोना, नहीं न सोना बाभा, नहीं नहीं नहीं, I love you, I'm sorry. I love you too. I love you. इस पसारी गलती तुम्हारी भी तो है. कैसे? तुम भी अपना आयना लेकर बैड़गी. इतना भी नहीं, कि अपने गाल के ओपर तील लगा कर साभीत कर दो, इशारा कर दो, कि तुम भी मुझे पैर करती हो. वो तुम्हारे गुरू है, मैं अपने पापा से तो बात कर सकत कारी आपारी, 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 I love you नवावारा, क्या, राज तुम्हे पसंद है? पहले बता ती था राज के लिए तुम मुझे भी कोई अतराज नहीं, लेकिन बेटे एक बार उससे तो पूछलो, उसको रिस्टा मंजूर है कि नहीं? मुझे मंजू कर दो बार करते हैं लड़का घर में बैठा और तुम बाहर दूढ़ रहे हो चलो सबको मीठा किलाओ मूँ अथा कराओ और तुम में करनो में करो चैवाज लाओ बिटा लाओ जीते रो मुबारा को मैं विजगर का दमाद बन गया और मैं जानता हूं कि तुम वह को खास कोशी नहीं होगी मगर तुम्हारी सिस्टुशन के पर मुझे भी राजकपुर्जी का और अच्छा गाना यादा रहा है फिल्म मेरा नाम जोकर का कहीं आग ना लग जाए कहीं आग ना लग आग जैसे घटिया लोग कैसे अपने सपने साकार कर लेते राज तु आ कई में मास्टर आद्वी है यार तुने जो सोचा वो कर दिखाया आदर्श की तरह तेरी गेम भी सक्सेस्फुल हो गई यार तु कहा आदर्श की गेम को मेरी गेम से मिला रहा है उसकी वाइप को देख ऐसे लगता है कोई छोटा बरगत का पेड़ खड़ा है क्यों असा रहा है आदर्श ने शादी नहीं की है समझो था एक्सप्रेस का टिकेट कटा है और उंको देखो ब्लाइन केला मगर विश् यार देखो जिंदीगी में सपने उनी के सागार होते हैं जो सपने देखते हैं इसलिए देखो और उस अड़िवी चाल में रहेकर सपने ठीक से नहीं आते हो ना तो मेरे बंगले में आकर सोना शुरू कर दो क्योंकि नीली चट्री वाले ने हमारे सर पर ऐसी चट्री खोल यहाँ ना अच्री में सोया होता तो जागता ना सब्सक्री दिख सपने देखता था आ चाल आज सारे हकीकत में बदल गया हाँ वहाँ सोना बेभी नहीं रहा नहीं हो सुपर सुपर रॉमांतिक नहीं के ज़रूत नहीं है तो हुआँ तो कोट रप्त हैई रही में होके जा चलो मैं भी चलकर अपनी प्रॉपर्टी के मौइना तो कर लूँ देखूं तो सही केक रात में किन-किन चीजों का मालिक बन गया हूं यह जूस का ले जारा वही आदर्श थाप के कमरे में आदर्श कल से जो नाष्टा है ना पहले मेरे कमरे में आना चीज हाँ हुँ जी हुँ जी हुँ ठाट है लास्ता बाब की का तो बस्ती के अंदर पानी गम चाय पीते थे और आज औरेंज जूस भी फीका लग रहा है पुटारी क्या होगी एक राट में क्या बाते बहुत मुस्क्रा रहे हैं बाबुजी हां मैंने आपसे कहा था ना क्या आपकी बेटी की पैसाकी बना के मैं आपके घर में कुछ जाओंगा गुजाया ना तीन है मर्द की जबान हाँ बताईए बंगले के तरह आपके पास चार उसमें से तीन दो मैने ले लिए चलिए एक आपको दे दिया अब बचा आपको आफिस तो मेरे अनीमून से लोटते ही अपना आफिस खाली कर दे ना इसमें इतनी चौकनी की क्या बात है हां आपके सारे क्लाइंट मैं सभाल गाडिया काफी खड़ी कर रखी हैं मैदान में लोने अपने जवानी में काफी रोमांटिक रहे होंगा हमारे सासुर जी यह गाड़ी तो मैं अपने आफिस आने के लिए रख लूँगा यह ले जाओंगा मैं कभी घुमने फिरने के लिए अपने सोना डालिंग के साथ नि मैं आँट बेज़ोंगा बंगाम उंटकिटा में जीट रहे है क्या वाद दायार्या और्य हानिमून पर चलने की यह इतने अपड़ करें कि जो लिए मैं बाबा हमनिमून नहीं अपने घर जा रहे हैं अचिन बस्ती 맞ी तो मस्ती में रहोगी? जैसे तुम रहते हो और वैसे भी के बार लड़की का खर उसके पती की घर में होता है मैं जानती हूने तुमहे तुम्हारी इज़त कितनी प्यारी है तुम थोड़ी ना जी जाची की तरह याँ घर जमाई बनके रहोगे तुम तो यहां घर के दामाद बनके रहोगे ना, ना भी ए गुड़ बॉइन गेट रही हो क्या ग्यानू, बेबी, सोना, समझा को रहो न, देखो, अंगुलिस्तान का फूल जो होता है न, वो रेकस्तान में कभी परप नहीं सकता जादा से जादा क्या होगा, लोग यही कहेंगे न, कि मैं घर जमाई बन गया, सुन लूगा, सहल लूगा मैं, तुम्हारे खातिर, तुम्हारे प्यार के खातिर एई, उस दिन तूटते हुए तारे को देखकर मैंने भी एक मननत मागी थी, मैंने मागा था कि तुम मुझे पती के रूप में मिलो, क्योंकि तुम में हर वो बात है, जो एक लड़की अपने पती में ढूंगती है, जिम्मेदारी का एहसास, सच्चाई, इमानदारी, सब क बस भगवान मेरी सुन ली, और इसलिए जहां तुम रहोगे, वहां मैं रहोगी, जिस हाल मैं रखोगे, उस हाल मैं रहोगी, लेकिन तुम्हारे सम्मान के साथ कभी समझाथा नहीं करूंगे, ठीक है? ओ, कमान, स्माइल बेबी, आफ तुम रहोगे, लव यू, बाई